नमस्कार, जेबीटी अध्यात्म में आपका स्वागत है आपके साथ मैं हूँ अंकेता जोतिश शास्त्र के अनुसार माना जाता है कि ग्रहों की राशी परिवर्तन से कई शुब अशुब योग बनते हैं जिनमें से एक है चतुर ग्रही योग आपको बता दे कि जब एक ही राशी में एक साथ चार ग्रह विराजमान हो जाते हैं तो उसे चतुर ग्रही योग कहा जाता है हिंदू धर्म में इस योग को बहुत ही शुब माना गया है 18 अक्तुबर को ग्रहों के राजा सूर्य तुला राशी में प्रवेश करेंगे यहां केतु, मंगल और बुध पहले से ही विराजमान है ऐसे में तुला राशी में एक साथ चार ग्रहों के होने से चतुर ग्रही योग का निर्माण हो रहा है जो कि बहुत ही शुब माना जाता है आपको बता दे कि 100 साल बाद बन रहे इस अध्भुत चतुर ग्रही योग से कुछ राशियों के लिए बहुत शुब रहने वाला है चलिए जानते हैं, कौन सी है वो राशिया तो सबसे पहले हम बात करेंगे मिथुन राशी की जोतिश शास्त्र के अनुसार आपको बता दे कि तुला राशी में चतुर ग्रही योग के बनने से मिथुन राशी वाले जातकों के लिए ये बेहर शुबकारी रहने वाला है ये समय मिथुन राशी वालों के लिए बहुत लापकारी रहेगा आपको आगस में धनलाब का योग बन रहा है, करियर में तरक्की की योग बन रहे हैं, साथ ही आए में वृध्धी भी हो सकती है इस राशी के लोगों का समाज में मानसमान बढ़ेगा, आपके जीवन में एक खुशहाली आएगी इन राशी वालों को कारिश रेत्र में सफलता मिलेगी और आपका आत्म विश्वास बढ़ेगा इसके अलावा हम बात करेंगे वृषब राशी की सूरी ग्रह के राशी परिवर्तन से बनने वाले चतुर ग्रही योग का फायदा वृषब राशी के जातुकों को भी मिलने वाला है इस दौरान आपको अपने दोस्तों परिवार का पूरा सा योग प्राप्त होगा आपके सारे अधूरे काम पूरे होंगे आपको सुख सुविधाओं में व्रधी होगी कारिश शेत्र में उन्नती के अफसर भी प्राप्त होंगे मेश राशी वालों के लिए चतुर ग्रही योग का बनना बहुत लाब देने वाला है इन लोगों को पार्टनर्शिप के काम में सफलता मिल सकती है जीवन साथी के साथ आपके संबंद मधूर होंगे वैवाहिक जीवन में खुशिया बढ़ेंगी काम का आज में सफलता मिलेगी और आखरी में बात करते हैं मकर राशी की तो आपको बता दें कि मकर राशी वालों के लिए ये चत्रुग्रही योग करियर में बड़ी तरक्की लेकर आने वाला है जोतिश शास्त्र के अनुसार मकर राशी वालों के लिए चत्रुग्रही योग बहुत ये अनुकूल रहेगा कारे शेत्र में आपको मन्चाहे परिणाम की प्राप्ति होगी, साथी सब्धी में व्यापारियों को भी जम कर मुनाफ़ा होगा और हर शेत्र में आपको सफलता मिलेगी नमस्कार